तो हम सभी विदेशी कॉमिक्स और उनके कल्चर से काफ़ी ज़्यादा फेमिलियर है, बट क्या आपने कभी ये सोचा है कि इंडिया में कॉमिक्स इतनी पॉपुलर क्यों नहीं है, या इंडिया जैसी पॉपुलेटेड कंट्री में इंडियन सुपर हीरोज़ जो कॉमिक्स में आए हैं उन पर फिल्में क्यों नहीं बनती? तो आज के इस वीडियो में हम ऐसे कुछ रीजंस की बात करने वाले हैं। मेरा नाम है ranjan thakur और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel kahaniTV पर। पॉइंट नंबर वन, तो सबसे सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि मार्वल या डीसी की जो फिल्में होती हैं वो खुद के ही पब्लिश किए गए बुक्स पर बेस्ड होती हैं। अब कुछ लोग का मानना ये होगा कि मेरे कहने का मतलब क्या है, क्या इंडिया में कॉमिक बुक्स की कमी है? तो जी नहीं, मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं है। मेरा कहने का बस सिंपल सा यही मतलब है कि हमारे Indian film directors, Indian studios या कह लो Indian actors ने कभी हमारे सुपर हीरोज़ जो कॉमिक्स में टाइम टू टाइम दिखे दिखते आए हैं उन पर कभी ज़्यादा ध्यान ही नहीं दिया है। तो अब बात करते हैं पॉइंट नंबर टू की, जो कि है पब्लिशर्स का इस तरफ ध्यान ना देना। वेल, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इंडिया में ऐसी बात नहीं है कि सारे पब्लिशर्स बेफिक्र होकर सिर्फ कॉमिक्स ही धड़ाधड़ से निकालते जा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। हाल ही में ही इंडियन पब्लिशर्स जिनका नाम स्वयंभू कॉमिक्स है, उन्होंने अपने कैरेक्टर सतयुग पर एक यूट्यूब सीरीज़ बनाने की कोशिश की जो कि एनिमेटेड थी, जो कि एज एन स्टार्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा सही लगा। बट वहीं पर इंडिया में कुछ ऐसे भी कॉमिक बुक्स पब्लिशर हैं जो छत्तीस से ज़्यादा सालों से ज़्यादा अपनी कॉमिक्स धड़ाधड़ निकालते ही जा रहे हैं। कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता है कि जब कॉमिक्स बिक ही रही है तब हमें मूवीज़ या वेब सीरीज़ पर इन्वेस्ट करना ही क्यों है और इन पे इन्वेस्ट करके हमें क्या ही फ़ायदा होगा। तो मैं यहाँ उनको बता देना चाहूँगा कि उनको एटलीस्ट फिल्मों और वेब सीरीज़ पर अपना इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए, या कह लो करना ही पड़ेगा, क्योंकि यही एक आखिरी ज़रिया बचा है उनके कैरेक्टर्स, स्टोरीज़ को आज के डेट में रिलेवेंट रखने के लिए। तो वहीं अब बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की। वेल, तो जैसा कि हमने बताया कि इंडियन जैसा कि हमने बताया अपने पॉइंट नंबर टू में कि इंडियन कॉमिक्स के कैरेक्टर्स एटलीस्ट फिल्म नहीं एटलीस्ट यूट्यूब सीरीज़ में देखने को मिल रहे हैं। तो जब से पब्लिशर्स ने अब नया ट्राई करने की कोशिश की है तब ऑडियंस अपना सपोर्ट नहीं दिखा रही। जी हाँ, जैसा कि हमने बताया पॉइंट नंबर टू में कि सतयुग पर एक यूट्यूब सीरीज़ आ रही है जो कि एनिमेटेड है एनिमेटेड है और जो पब्लिशर्स बना रहे हैं, तो मैं बता दूं कि पब्लिशर्स को वैसा कोई माइंड ब्लोइंग रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो मुझे लगा कि हमारे इन प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशंस ढूंढना ज़रूरी होगा। वहीं अगर हम अपने कैरेक्टर्स को सपोर्ट करेंगे, यानी कि अपने सीरीज़ को सपोर्ट करेंगे जो कि कुछ पब्लिशर्स बना रहे हैं, तो वो दिन ज़्यादा दूर नहीं होगा जब हम इंडियन कैरेक्टर्स को सिनेमा हॉल में किसी लाइव एक्शन मूवी के अंदर एंजॉय कर रहे होंगे।
इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट्स में बताएं। वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सुपर हीरो कंटेंट को मिस ना करने के लिए हमारे चैनल kahaniTV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम इंस्टाग्राम, फेसबुक, थ्रेड जैसे अदर प्लेटफॉर्म्स पर भी पा सकते हैं। हम वेडनेसडे को वीकली पॉडकास्ट भी करते हैं, तो हमारे पॉडकास्ट चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आप पॉडकास्ट देखने के शौकीन हैं तो हाँ, हमें वहाँ भी चेकआउट कर लीजिएगा। तो हम मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बाय।